उत्तर प्रदेश के रामपुर में दलित युवक की मौत के बाद आज़ाद समाज पार्टी के अध्यक्ष चंद्रशेखर रावण रामपुर पहुंचने के लिए जा रहे थे। इस बीच उनको पुलिस ने संभल में हिरासत में ले लिया। यहां चंद्रशेखर उर्फ रावण की पुलिस से जोरदार बहस हुई और उनको लोक निर्माण विभाग के निरीक्षण भवन में रखा गया। आपको बता दें कि दलित युवक की हत्या के बाद चंद्रशेखर उनके पीड़ित परिवार से मिलने के लिए जा रहे थे। इस बीच आपको बता दें कि रामपुर में बीते दिनों अंबेडकर की मूर्ति को हटाए जाने को लेकर दो गुटों के बीच विवाद हो गया। इसमें गोली लगने से एक दलित छात्र की मौत हो गई। इसके बाद रामपुर में बवाल शुरू हो गया। वहीं भीम आर्मी के अध्यक्ष चंद्रशेखर रावण बुधवार को संभल में सपा सांसद डॉक्टर शफीकुर रहमान बर्क के निधन के बाद उनके जनाजे में शामिल होने के पश्चात रामपुर के लिए निकल रहे थे। इस दौरान पुलिस ने उन्हें हिरासत में लेकर नज़रबंद कर दिया। आपको बता दें कि चंद्रशेखर रावण ने यहां पर आरोप लगाते हुए कहा कि देश में लोकतंत्र की पूर्ण तरह से हत्या की जा रही है। उत्तर प्रदेश सरकार में दलितों पर खूब अत्याचार हो रहा है। रामपुर में सरकार के इशारे पर पुलिस ने दलित छात्र के खून से होली खेली थी। उत्तर प्रदेश सरकार हितैषी दलित होने का दावा करती है, लेकिन प्रदेश में दलितों का बुरा हाल है। उत्तर प्रदेश दलितों के शमशान घाट से कम नहीं है। आपको बता दें कि यहाँ पर चंद्रशेखर ने जमकर प्रदेश और केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि अगर उन्हें रामपुर नहीं दिया जाने जा रहा है तो पुलिस उन्हें भी गोली मार दे। इस दौरान अपर पुलिस अधीक्षक श्री श्रीचंद्र ने बताया कि विरोध प्रदर्शन को शांत करवाया जा सकता है, जिसके बाद चंद्रशेखर को उनके समर्थकों के साथ आगे परिवार से मिलने के लिए भेजने की योजना पर काम किया जा रहा है। अब देखना यही है कि chandrashekhar azad को जिस हिरासत में लिया गया है, कितनी देर के बाद उनको रिलीज किया जाता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही।